असलाम लेकुम दोस्तों मैं हूं तिन्वी टैम्लाउग इसलामबाद पाकिस्तान से आज की मेरी वीडियो लाइन ब्रीड क्रॉस ब्रीड और इन ब्रीड के डिफरेंस को समझने के लिए और यह मेरी इस लाइन में सेकंड वीडियो है फर्स वीडियो मैंने अपनी आफ कर दिया है विकाज आई वान्टो डिसकस न्यू थिंग्स मैं चाहता हूं कि हम नई चीज़ें और नई कॉंसेप्ट और नई जो चीज़ें समझे हैं उनको हम डिसकस कर सकते हैं सो सबसे पहले हम शुरू करते हैं कि बेसिक टैफिनेशन से गो कि ये डैफिनेशन फिर आग अब जिस तरह सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं कि क्रोस ब्रीड के साथ क्रोस ब्रीड का मतलब है कि दो मुखति ब्रीड्स को आपस में जोडा जाए मसला मेरे घर का एक रेसिंग पिजन है और मेरे एक दोस्ट का घर का रेसिंग पिजन है उसे जब हम आपस में पेर अप करते हैं तो वो क्रॉस ब्रीड नहीं होता क्योंकि दोनों सेम ब्रीड है तो ये क्रॉस कब होगा कि मिसाल के तोर पे मैं अपने रेसर को लके के साथ तरास कर दूँ मैं अपने रेसर को किसी असील हाई फ्लाइर से क्रॉस कर दूँ तो ये दोनों अनवा मुख्तलिफ हैं दोनों ब्रीड है एक हाई फ्लाइंग ब्रीड है एक रेसर ब्रीड है एक हाई फ्लाइंग ब्रीड है एक फैंसी ब्रीड है, एक ओमर ब्रीड है, इनको जब मिलाएंगे तो आने वाली जो ब्रीड है, वो क्रॉस ब्रीड कहलाती है, लेकिन सेम ब्रीड का अपस में क्रास करवा देना, यानि कि जोडे में डाल देना, उसका यह मतलब नहीं होते हैं, इसके बाद आ जाती है, इन इन ब्रीड का मतलब है कि ऐसे दो को बूतरों का आपस में जोड़ा लगाना, जिसके अपने यानि को कहते हैं, पैदाईश के अंदर कम अज़कम दूसरों का हाथ हो, उन्हीं के साथ दोबारा जोड़े लगा देना, जो ब्रुपल क्लोज होते हैं, बेटा बेटी, बेन ब बठा और उसको उसकी माँ से, दादे को उसकी बोती से, ठीक है, तो इन सब का आपस में तालुक है, एक जोड़े की वए से जो बच्चे पैदा वेयां तो उसी की वह डवैलपमेंट है, इसलिए जब फून के इसके रिश्टों को मिलाते हैं तो इसको कहते हैं जी इन ब्र होता है, यह अमुमन बेसिक कैटेगरी, गो कि मैं आप समझता हूं कि सिरफ शार्टों मिडल एक कैटेगरी है और फिर आगे लांग तुमेरत हैं एक कैटेगरी शायद हो, और शायद कुछ केसिस में आल रांडर हो एक ही कैटेगरी हो, लेकिन समझने के हद तक यह अभी त किन सो किलोमेटर तक उर्डने हो लें, तब यह 400 भी उड़ जाते हों een kazaar के लइसे । और मेरे घर में एक दूसरा कबूतर है जो ABC लाइन से है और वो भी शाट डिस्टंस की क्राइटेरिये के ओपर एक्जिस्ट कलता है तो इन दोनों की लाइन से हो गई दोनों शाट डिस्टंस है इनको जब मैं मिलाओंगा तो ये आपकी लाइन बरीड हो जाएगी इस तरह लाइन का एक दूसरा लाइन का एक जब हम मिलाएंगे तो ये लाइन बरीड हो जाएगी अच्छा जिसा मैंने पहले का कि ये थोड़े से कॉंसेप्ट अपडेट भी हो जाते हैं बाज का समझना इसलिए मुश्किल होता है मिसाल के तोर पे मैं अपने गहर में मौजूद हूँ मैंने पास एक मिलर डिस्टनस कभूतर है में अपने एक जोड़े का दूसरे जोड़े के साथ जोड़ा बठाता हूँ तो उससे आने वाले बच्चे वो एक ही वक्त में इन्वरीड भी हो सकते हैं और लाइन्वरीड भी हो सकते हैं वोने समरादी है कि टेक्निकली वो उस कैटेगरी में एक्जिस्ट कर सकते हैं मसला जोड़ा ए जोड़ा जोड़ा है उसके मेरे पास बच्चे हैं और जोड़ा बी है उसके बच्चे हैं दोनों मेरा जो टॉप में जैंसन था मिसाल के तोरुपे उसकी बच्चे हैं और हैं भी उसके दूसरी उसके कलाच में से मिसाल के तौर प्लोज रिलेशन में जब इन्हें क्रॉस कराओंगा तो वो लाइन वाला क्राइटेरिया भी पूरा होगा कि शॉर्ट डिस्टंस है और इन्हें बरेटिंग का भी क्राइटेरिया पूरा हो जाएगा क्योंके वो वाबस में रिश्टादार भी है सो वग के साथ साथ जब हम पूल बनाते हैं अपना जीन पूल जो समय पहले डिसक्स किया और वो इसी तरह बनता है कि एक अच्छी मादी रोक लिए आपने एक जोड़ी ते फिर उसी का क्रास करा करोई दूसरे के साथ में जोड़े से एक नरबी रोक लिए आपने जो आक टॉप किसंगे परफॉार्मस दे रहा था पिर उनके दूसरा कलाच ले लिया फिर उनको बच्चे लिए फिर नरकम और मादी को चेंज किया एक निया बीच में थोड़ा से इंटिड्यूस कराया लेकिन हाफ तोर पे तो इन ब्रीड है तो वर्क के सासथ क्या होता है कि वो जो प्रोड़क्शन है आपकी वो इन ब्रीड भी होती है वो उसी लम्हे वो लाइन ब्रीड भी होती है तो ये काफ़ी बलर बाॉंडरी हो जाती है तो इसलिए मैंने पहले कोर का समझाया आपको क्यों होती है लेकिन आज कर इंप्लिमेंटेशन की वज़ा से इसका फरक रूमना मुश्किल है मिजाल की दोर पे आज देखें जिस तरह हाई फ्लायर में हमारे दोस्ते हैं वो अमूमन टर्म यूज़ करते हैं क्रॉस जम मैंने टैडी किया उसको मैंने क्रास कराया गोर्डन आले से तो यह गल्द टर्म है अगर क्रास कराने का मतलब यह है कि मैंने टैडी को गोर्डन से जोड़े में डाला तो ठीक है लेकिन अगर उसका मतलब ब्रीडिंग इस तला से है तो आप खुछ समझ सकते हैं कि वो तो दोनों असीलों को मलाया है तो वो तो क्रास हुई नहीं ब्रीड जिनेटिक्स के अद्वार से वो क्रास नहीं है वो या इन ब्रीड होगी और मेरा कहले असीलों तो लाइन ब्रीड भी नहीं होती और उसकी रीजन ये है कि उनकी रजीम ही एक है ज्यादा से ज्यादा गैंटे उड़ना तो इसके लाव उनका कंपटिशन ही कोई नहीं होता है उनकी तो क्लास एग्जिस्टनसी एक चीज़ के ओपर है टाइम के ओपर है तो वो लामहाला सारे हाय फलायर जो उनसा है वो लाइन बरीड है अब उसके अंदर फिर जिससा जो कौलिफाय करेगा रिश्टदारों के ओपर तो वो इन बरीड में भी आप जाएगा लेकिन क्रा रेड नेएं और वो पते नहीं सकी और हड्रिजनेशन क्या है और वैसे हाई फलायर के अंदर खहता होता हीनि पैड़गरी और तूकों पे चाल रहे होते हैं कि आंक तो जर लितो इसका रंग यस तरह की आख भीद्चस तरह किया तो यह टैडी है इसके यह तरहां का है द तो वो तो वैसी तुकों के चल रहे होते हैं तो ऐसी सूरत हाल में कोई क्लेम करना वो शायद थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है नो कि लिए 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 कि वराल करते हैं वीडियो को मैं स्टॉप करता हूँ अगर फिर भी आपका क्वेस्चन हो तो बताईएगा उमीद करता हूँ कि कुछ अटकोर जोंसा है आपको इन ब्रीड, लाइन ब्रीड और क्रॉस ब्रीड का इलम होके होगा थैंक्स पर वाचिंग, तरमीर फ्राम टैंसलाफ्ट